Hello everyone, कैसे हो सभी? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं new educational policy 2020 के बारे में। इसमें कौन सी जो है चेंज लाई गई हैं, इसमें कौन सा system है, ये हम सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो के साथ बने रहिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो subscribe करना ना भूलें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, लेकिन अभी नहीं, जब आपको लगेगा कि वीडियो हेल्पफुल है तब आप लाइक कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा आज का टॉपिक है वह है education policy पे, जो नई education policy आई। तो हम देखेंगे इसमें जो पुरानी वाली पॉलिसी थी एजुकेशन की वो क्या थी, और हम देखेंगे नई वाली पॉलिसी जो है उसमें क्या ऐड हुआ है, उसमें क्या जो है ट्रांसफ़र हुआ है उससे। तो सबसे पहले हमारा जो एग्जिस्टिंग structure था, एग्जिस्टिंग structure उसको हम कहते हैं टेन प्लस टू। ये आपको पता ही होगा टेन प्लस टू का। तो टेन प्लस टू का आपको मत पता ही है कि इसमें दो स्टेज थे, first class to tenth class means first stage and tenth to twelfth means second stage. तो ये जो दो स्टेज थे इसमें हम एग्जिस्टिंग system है तो इन्हें हम कहते हैं टेन प्लस टू। तो अब जो नया वाला system आया, नया वाला structure आया, इसमें क्या है, इसमें बेसिकली चार system है, सॉरी चार स्टेजेस हैं जिनको हम कहते हैं 5+3+3+4। तो ये चार स्टेजेस हैं, इनको हम अलग से कवर करेंगे। सबसे पहले जो पहला स्टेज है फाउंडेशनल स्टेज। तो फाउंडेशनल स्टेज जो है इसमें तीन साल से लेकर आठ साल के बच्चे तक जो होते हैं वो इस स्टेज में आएंगे। तो इस स्टेज में पहला, इसमें जो है फर्दर ग्रुप जो है डिवाइड किया गया है। जो पहला वाला पहले तीन साल हैं वो आ, एक बच्चा कहीं पे भी एजुकेशन हासिल हासिल कर सकता है, या तो वो आंगनबाड़ी से कर सकता है या फिर प्री नर्सरी प्री स्कूल से। और इसके बाद जो दो साल सिक्स टू एट इयर्स के दो साल हैं उनमें एक बच्चे को फर्स्ट और सेकंड क्लासेस पढ़ने हैं। तो ये थी हमारी फाउंडेशन क्लासेस, फाउंडेशनल स्टेज। तो इसमें और एक चीज़ जो है इम्पोर्टेंट है, मल्टी लेवल प्ले। इसमें बच्चों को मल्टी लेवल प्ले सिखाई जाती है, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग जो है बच्चों को दी जाती है। तो ये थी हमारी फाउंडेशनल स्टेज। इसके बाद आती है प्रिपरेटरी स्टेज। तो इस प्रिपरेटरी स्टेज में जो है ये स्टार्ट होती है from class third to fifth class, और जो एज ग्रुप होता है फ्रॉम एट टू एलेवन। तो आठ साल से ग्यारह साल तक जो बच्चे आते हैं वो इसी स्टेज में आते हैं, और from class third to fifth class तक के जो बच्चे हैं वो इसी स्टेज में आते हैं, प्रिपरेटरी स्टेज में। तो इसमें खासकर प्ले, डिस्कवरी और इंटरैक्टिव क्लासरूम जो है लर्निंग इन बच्चों को दी जाती है। ओके, तो ये थी हमारी प्रिपरेटरी स्टेज। इसके बाद आती है हमारी मिडल स्टेज। तो मिडल स्टेज में आता है फ्रॉम क्लास सिक्स टू एट्थ तक और एज ग्रुप आता है फ्रॉम एलेवन टू फोर्टीन तक। जो भी बच्चे सिक्स टू एट्थ क्लास तक आते हैं उनको हम बताएंगे कि ये जो है मिडल स्टेज के बच्चे हैं। तो इनको जो है इम्पोर्टेंटली एक्सपेरिमेंटल लर्निंग दी जाती है in science, mathematics, arts, social science और ह्यूमैनिटीज़ में। ओके, तो ये थी हमारी मिडल स्टेज। इसके बाद जो आखिरी स्टेज है उसको हम कहते हैं सेकेंडरी स्टेज। इस सेकेंडरी स्टेज में क्लास नाइन्थ टू ट्वेल्थ तक जो बच्चे आते हैं वो इस स्टेज में आते हैं। अगर हम उनकी एज देखें तो फोर्टीन से एटीन तक। ओके, तो ये जो स्टेज है इसमें ख़ासकर multi disciplinary study, greater critical thinking और flexibility and student choice of subjects. तो इसमें एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है फ्लेक्सिबिलिटी है कि एक स्टूडेंट को वो कौन से सब्जेक्ट्स जो है चूज़ करे, उसको ये फ्लेक्सिबिलिटी दी जाती है, ये अपॉर्चुनिटी दे दी जाती है। ओके, तो ये थे चार स्टेप्स नई जो पॉलिसी थी एजुकेशन की उसके। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये चार स्टेजेस आपको समझ आ चुके होंगे और ये जो system था नया system pedagogical system five plus three plus three plus four ये आपको समझ आ चुका होगा। अगर नहीं तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हो कि मुझे समझ नहीं आया, तो मैं आपके लिए कोशिश कर सकता हूँ। और अगर आपको समझ आया तो आए एक लाइक बटन ज़रूर दबाएँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त, बाय।